नमस्कार मैं हूँ शाश्वत सिंग न्यूज फॉर शोशल में आपका स्वागत है असम में इस बात की चर्चा अधिक थी कि राज सरकार को विवादास्पद नागरिक्ता संशोधन अधिनियम वरिष्ट राजमंत्री हिमंत विश्व सर्मा की तूलना में मेधावी चात्रों के लिए मोटरसाइकल वित्रित करने की योजना शुरू करेगी या नहीं उन्होंने AIUDF प्रमुख बद्रुदीन अजमल पर भी निशाना साथते हुए कहा कि परफ्यूम बैरन MP असम का दुश्मन था असम सरकार की उन शात्रों को दुपहिया वाहन वित्रित करने की योजना है जो 12. कक्षा की परिक्षा में प्रफम श्रेणी में सुरक्षित हैं हिमंत विश्व सर्मा ने कहा कि युवा अब विचार कर रहे थे कि क्या सरकार उन्हें भी मोटरसाइकल वित्रीत करने पर विचार करेगी सर्मा ने कहा कि यही चर्चा का विशय है हिमंत विश्व सर्मा ने कहा कि उन्होंने अजमल को राज का दुश्मन माना अजमल का AIUDF जिसने आगामी राज चुनाओं के लिए कॉंग्रेस का साथ गड़बंदन किया है राज के बंगाली मूल के मुस्लिम समुदाय के बीच में एक बड़ा आधार है हिमन्त विश्व सर्मा ने कहा कि बद्रुदीन अजमल असम की राजनीती के सबसे खतरनाक चरण का प्रतिनिद्द करता है वह समा सिवा के नाम पर कटर पंथी संगठोनों से पैसा ले रहा है वह एक ऐसा नेटवर्क बना रहा है जो असमिया संस्कृती के अनुकूल नहीं है एक व्यक्ति के रूप में नहीं बल्कि कुछ लोगों के प्रतीक के रूप में वे हमारे दुश्मन हैं हिमन्त विश्व सर्मा ने कहा कि अगर कोई उन्हें धूर्वी करण की राजनीती का चरम कहता है तो उन्हें खुशी होगी मैं चरम पर खुश हूँ मैं इस देश में भारतिय और असमिया संस्कृती की रक्षा में एक अतिवादी हूँ अजमल कुछ करने की कोशिश कर रहा है जो असमिया संस्कृती के अलग है सर्मा की टिपनी के कुछ हफते बाद उन्होंने कहा कि भाजपा को असम में बंगाली मूल के मुस्लिम समुदाएक के वोटों की जरुरत नहीं थी अक्सर राज चुनाओं में सौ से अधिक सीट जीतने के लिए आम तोर पर मिया मुसल्मानों के रूप में संदर्वित किया जाता है असम में कॉंग्रिस नेता राहुल गांधी की रैली में सर्मा ने कहा कि यह शेत्र लगभग 15,000 लोगों को पकड़ सकता है केवल 15,000 लोगों से मिलने के लिए राहुल गांधी जैसे लोगप्रिय व्यस्त नेता को एक दिन बरबाद नहीं करना चाहिए कॉंग्रिस असम बचाओ अभियान चला रही है लेकिन बचाओ किस से असम को उन अप्रवासित मुस्लिमों लोगों से बचाना होगा जो बांगला देश से आये थे और असमिया संस्कृती और असम की पहचान को नश्ट कर रहे हैं अगर आपको ये हमारी वीडियो पसंद आई हो ते इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें खबरों में बने रहने के लिए देखते रहे न्यूज पॉर शोशल